शेल के बजट को खाद्य मंत्री अमर्जीत भगत ने कल्यांसारी राज्य की कल्पना को सरकार करने वाला बजट बताया है। उनसे बात किया मरस्वदता रुपेश को पताने। मुख्य मंत्री वुपेश भगिन न अपना दूसरा बजट पेश कर दिया है। हमारे साथ खाद्य एवं सहस्केति मती अमर्जीत भगत है जनते हैं उनसे कि क्या रियक्षन है उनका किस तरह से देखते हैं इस बजट को यह भी बजट जो है 36 गर के लोगों को रहात देने वाला बजट है 36 गर के लोगों का आर्थिक किस्विजी को सुद्रीड करने वाला आत्म निर्भर बनाने वाला शौलम्मन बनाने वाला है इस बजट में सबसे बड़ा घोस्डाव किया गया है कि पांच हजार करोड किसानों को पेखाते में आएगा आपके विभाग के लिए क्या है मेरे विभाग में भी तो बोल रहा हूं जो धान खरीदी का काम है उसमें अपना विभाग का मुख्य भूमिका रहा और पांच हजार करोड किसानों के खाते में जाएगा किसान स्वालंबी बनेंगे, आतन निर्भर बनेंगे दूसरा सबसे बड़ा हो है कि युनवर्शन पीडिया सिस्टम लागू किया गया है सभी के लिए सस्ता रासन का बेवस्था बहुत बड़ा कदम है शेत्रिय संतुलं का भी ध्यान रखा गया है जहां बस्तर और सर्गुजा क्षेत्र में करमचारी बोर्ड का गठन किया गया है वह समझे उस शेत्र के तिरती और चतुरती करमचारी वर्ड के और लोगों का भरती वहीं होगा यह उस शेत्र का लिए बहुत बड़ा एक निड़ा है यह गड़ कलेवा हरसले में बनाने की बात है इसके लिए जो गड़ कलेवा कलेवा कब से शुरू हो जाएगा निर्देश बेंच दिये गए हैं और मेरे खाल से मार्शे में लगभग मार्च अप्रेल में सब जागा शुरू हो जाना चाहिए आदिवासी निर्दे महाउत सो रहे गए बड़ी बात है हम उनको बहुत धन्यवाद देते हैं और आदिवासीयों के बारे में हमके संस्कृति बारे में एक मान और सम्मान देने के लिए तो ये थे मंत्रिय महजीद बगभग जो बता रहे थे कि उनके विवाद को दरसल इस बजट से क्या क्या मिला उन्होंने बताया कि बड़ी गोश्रा है कि इनुवर्सल पीडियस के लिए प्रावधान किया गया है कैमरामन जगनाद के शाथ राइपूर से रुपेश प्रावधान देने